आज हम टिंडे की ऐसी लाजवाब और टेस्टी सब्जी बनाकर तैयार करेंगे। यदि आप इसे घर में बनाएंगे तो सबको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाने का तरीका भी एकदम आसान है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। टिंडे की सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ करीब 350 ग्राम टिंडे लिए हैं। इन्हें अच्छे से मैंने धो लिया है और इन्हें हम इस तरह से छील लेंगे। बहुत मोटा छिलका नहीं उतारना है। ये टिंडे थोड़े से बड़े साइज के हैं पर इनमें बीज बिल्कुल भी नहीं है। तो ये देखिए, हमने टिंडे को छील लिया है और अब हम इसके चार से छः पीस कर देंगे। यदि बड़ा tinda है तो छः पीस कर लीजिए, छोटा है तो चार कर लीजिए। इस तरह से लंबे आकार में काट लीजिए। हमने सारे टिंडे को छील कर काट लिया है। अब हम इसके लिए एक मसाला पेस्ट बनाएंगे। इसके लिए हमने यहाँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ छोटा चम्मच मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इससे ग्रेवी का कलर भी अच्छा आएगा और तीखी भी नहीं होगी। एक छोटा चम्मच kitchen King masala लिया है, एक छोटा चम्मच नमक लिया है। सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। यदि आपके पास kitchen King masala नहीं है तो आप आधा छोटा चम्मच गरम मसाला ले सकते हो या सब्जी मसाला ले सकते हो। मसाला पेस्ट बन गया है। अब हमने यहाँ दो टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च ली है। इन्हें मिक्सर में पीसकर इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम सब्जी बनाते हैं। सब्जी बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल लिया है। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल दीजिए, अच्छे से चटकने दीजिए। एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डाल दीजिए। जीरे को थोड़ा सा भून लीजिए। और अब हमने यहाँ पर एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। प्याज को हम दो तीन मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। हल्का सा सॉफ्ट होने तक इन्हें भून लेंगे। जब प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें एक छोटा चम्मच बेसन डालेंगे। बस इससे ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी है। बेसन डालने से सब्जी का टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा, सब्जी एकदम क्रीमी बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। बेसन को हम एकदम लो फ्लेम करके दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। इससे बेसन का कच्चापन पूरी तरह से निकल जाएगा। बेसन को हमने दो मिनट के लिए भून लिया है। अब हम इसमें ये मसाला पेस्ट डाल देंगे जो हमने अभी बनाया था। इसे बढ़िया से मिक्स कर दीजिए और गैस की फ्लेम को मीडियम रखते हुए इसे हम तब तक भुनेंगे जब तक कि इसके किनारों से तेल अलग नहीं हो जाता है। तो इसे कंटिन्यू चलाते हुए भून लीजिए। दो मिनट में ही ये अच्छे से पक जाएगा। और ये देखिए, मसाला हमारा बहुत बढ़िया से भुन गया है। अब हम इसमें टमाटर वाला पेस्ट डाल देते हैं।
साथ ही इसमें एक चम्मच पानी भी डाल दिया है। अब हम टमाटर के पेस्ट को मसाले के साथ बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर दीजिए और इसे चार पाँच मिनट के लिए पकने दीजिए। तब तक हम दूसरा काम कर लेते हैं। एक साइड में मैंने दूसरा पैन रखा है, इसमें हम एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल को पैन में अच्छे से फैला लीजिए और इसमें ये सारे कटे हुए टिंडे हम डाल देंगे। इन पर हम दो पिंच के करीब हल्दी पाउडर और दो पिंच नमक डाल देंगे। इससे टिंडे का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। और अब हम टिंडे को हाई फ्लेम पर दो मिनट के लिए कंटिन्यू चलाते हुए भूनेंगे। इससे टिंडे हल्के से क्रिस्पी हो जाएंगे, जो ग्रेवी में जाने के बाद बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। हमने टिंडे को दो मिनट के लिए फ्राई किया और आप देख सकते हैं इन पर क्रिस्पी सी कोटिंग आ गई है। अब गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए और ढककर इसे सॉफ्ट होने तक पकाना है। बीच-बीच में आप इसे चला दीजिएगा। छः सात मिनट में ये सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इधर हम ग्रेवी को भी देख लेते हैं। ग्रेवी को पकाते हुए हमें पाँच मिनट हो गया है। बीच में मैंने इसे दो से तीन बार चला दिया था। तो अब हम ग्रेवी को थोड़ा सा और भून लेते हैं क्योंकि अभी ये पूरी तरह से नहीं पका है। और ये लीजिए, मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। और इधर हम टिंडे को भी देख लेते हैं। इन्हें भी हमें पकाते हुए छः सात मिनट हो गए हैं। बहुत ही बढ़िया से क्रिस्पी हो गए हैं और ये टिंडे सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो बस अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इन टिंडों को हम ग्रेवी में डाल देंगे। तो आप इस तरह से टिंडे की सब्जी एक बार बनाकर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। अब हम ये फ्राई किए हुए टिंडे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मिक्स हो गया है। और अब हम इसमें लगभग एक कप गर्म पानी डाल देते हैं, या जितना आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डाल दीजिए और इसे मिक्स कर लीजिए। इसमें मैंने बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि टिंडे हमारे पके हुए हैं। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी डालेंगे और यहाँ मैंने दो बड़े चम्मच दूध की मलाई ली है। आप इसकी जगह फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल भी कर सकते हो। बढ़िया से इन्हें हम मिक्स कर देंगे। यदि आपके पास दूध की मलाई नहीं है तो आप सब्जी बनने के बाद उसमें दो छोटा चम्मच घी भी डाल सकते हो, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पर सब्जी को ढककर लगभग छः सात मिनट के लिए पकाएंगे। सब्जी को पकाते हुए हमें छः सात मिनट हो गया है और बीच में मैंने इसे दो बार चला दिया था। सब्जी हमारी बिल्कुल तैयार है। ये देखिए बहुत ही बढ़िया दिख रही है। आपको देखने से ही समझ में आ जाएगा कि ये खाने में भी कितनी ज़्यादा टेस्टी है। अब मैं यहाँ आधा छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर डाल रही हूँ। यदि आपने खट्टे टमाटर का इस्तेमाल किया है तो आपको अमचूर पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। आमचूर पाउडर डालने से सब्जी बहुत ही चटपटी सी बनकर तैयार होगी। और थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं।
इन्हें मिक्स कर लेंगे बढ़िया से और बस अब हम सब्जी को खुले में केवल एक मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि आमचूर पाउडर और धनिया का फ्लेवर भी सब्जी में अच्छे से आ जाए। और ये लीजिए, हमारे बहुत ही टेस्टी टिंडे की सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। गरम गरम रोटी के साथ इन्हें इंजॉय कीजिए, आपको मज़ा आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।